मैंने लाइफ में हजारों फिल्में थिएटर में देखी और उन फिल्मों में तालियां सीटियां बजने के अनेकों अलग-अलग कारण देखे। कभी हीरो की एंट्री पर सीटियां बजती तो कभी हीरो द्वारा विलन की पिटाई किए जाने पर, कभी हीरोइन की अदाओं पर लोगों ने आहें भरते हुए सीटियां बजाई तो कभी राजकुमार की तरह पावरफुल डायलॉग्स पर तालियों की गड़गड़ाहट सुनने को मिली। लेकिन the Kerala story में दो ऐसे सीन्स थे जिन पे सीटियां और तालियां उन सिचुएशंस पर बजी जिन पर आज तक मैंने तालियां बजती नहीं सुनी। चर्चा करेंगे फिल्म the Kerala story पर। जब एक फिल्म किसी ट्रू इंसिडेंट पर बनाई जाती है तो फिल्म मेकर के लिए सबसे बड़ा चैलेंज रहता है सही रिसर्च विथ प्रूफ और कुछ स्मॉल डिटेलिंग्स जो फिल्म के दौरान ना दिखे तो वो फिल्म अधूरी सी फील होती है। और इस मामले में the Kerala story के मेकर्स पूरी तरह से बाजी मारते दिखे हैं। न केवल उन्होंने अपनी कहानी को प्रमाणों के साथ दिखाने का काम किया है, बल्कि छोटी-छोटी अनेकों ऐसी बारीकियां हैं जिनके कारण उन सीन्स में दिखाए सिचुएशंस पर विश्वास और बढ़ जाता है। फिल्म में एक सीन है जहां एक कपल को तालिबान से सीरिया भेजे जाने के लिए कुछ टेररिस्ट चर्चा कर रहे होते हैं। एक टेररिस्ट कहता है, सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर अमेरिकन सिक्योरिटी के साथ बस अंग्रेजी में बात कर लेना, वो खुद तुम्हें बॉर्डर तक छोड़ आएगा, क्योंकि उन्हें अच्छे से पता है कि तालिबानी अनपढ़ गंवार होते हैं। और ये कहते हुए सीन में वो अपना ही मजाक बनाकर हंसते भी है। लेकिन साथ ही इस ग्रुप में एक टेररिस्ट लैपटॉप के साथ बैठा भी दिखाया जाता है, जो ये दर्शाता है कि दुनिया की नजरों में टेररिस्ट अनपढ़ गंवार बेवकूफ हैं, लेकिन अंदर ही अंदर उनके साथ पढ़े लिखे लोग भी जुड़े हुए हैं जो समय के साथ अपडेटेड भी है। तो इस तरह की डिटेलिंग फिल्म में देखने को कई जगह मिलती है। फिल्म की कहानी तीन भागों में चलती है। एक प्रेजेंट की कहानी है, दूसरी उससे कुछ समय पहले की और तीसरी कहानी उससे भी कुछ समय पहले की दिखाई जाती है। सारी कहानी एक दूसरे के पैरेलल चलती रहती है। इस तरह से कहानी एंगेजिंग लगती है, क्योंकि अगर केवल एक पार्ट की कहानी कंटिन्यू चलती रहती तो शायद ये बोर कर सकती थी, लेकिन तीनों कहानियों को बारी-बारी दिखाने से फिल्म में थ्रिलिंग सीन्स, वायलेंस और ड्रामा सब देखने को मिलता रहता है। फिल्म के फर्स्ट हाफ के शुरुआती कुछ समय कैरेक्टराइजेशन पर खर्च किया गया है, जहां चार लड़कियां दिखाई गई है और चारों की कहानी को इस तरीके से दिखाया गया है कि फिल्म मेकर अपनी ऑडियंस को जो रियलाइज कराना चाह रहे हैं उसमें इन किरदारों की कहानी बहुत सहायक सिद्ध होती है। एक कैरेक्टर है जो Islam पर ज्यादा से ज्यादा बात करके बाकी तीन को मोटिवेट करने का काम करती है, जिसे नेगेटिव कैरेक्टर के रूप में देखा जा सकता है। एक लड़की है जो पूरी तरह से उस लड़की के जाल में फंस जाती है और अपनी जिंदगी बर्बाद कर लेती है। एक लड़की इनके ट्रैप में नहीं फंसती और एक ट्रैप में फंसने के बाद जब उसे एहसास होता है कि ये सब गलत है तो उससे बाहर आना चाहती है। ये कैरेक्टर्स एक्चुअली रियल में तीन तरह के माइंडसेट वाली लड़कियों को दर्शाती है। एक जो इजीली ट्रैप में फंस जाती है, एक जो ट्रैप को शुरू में ही समझकर उनसे दूरी बना लेती है और एक जो जब तक इस खेल को समझ पाती है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। एक विजन के साथ फिल्म के कैरेक्टर्स को कहानी के साथ पिरोया गया है। फिल्म के फर्स्ट हाफ में धर्मांतरण और लव जिहाद की बीज बोई जाती है और सेकंड हाफ में उनका फल उन्हें भुगतना पड़ता है। फिल्म पर अच्छी खासी रिसर्च की गई है जो इस फिल्म का प्लस पॉइंट है। जब Adah Sharma नर्सिंग कॉलेज में आती है तो दीवारों पर फ्री कश्मीर के स्लोगन्स कहीं ना कहीं उन सच्चाई को सामने लाती है जिनसे पूरा देश अनजान रहा है। डायलॉग्स के माध्यम से दिखाया गया है कि Islam में क्या करना है, क्या नहीं करना है। शरिया कानून में लड़कियां मोबाइल यूज नहीं कर सकती और इस पर Adah Sharma द्वारा एक सवाल पूछा जाता है कि जब शरिया कानून बना था तब तो मोबाइल फोन्स थे ही नहीं। यानी फिल्म मेकर डायलॉग्स के माध्यम से क्लियरिटी भी करते चले हैं। हाँ, जब राम भगवान और शिवजी या हनुमान जी को कमजोर दिखाने वाले सवाल दागे गए तो आगे चलकर इन टिप्पणियों का जवाब भी कहीं पर दिया जाता तो तालियों में और इजाफा हो सकता था। चारों लड़कियों के रूम में पीछे एक पोस्टर दिखता है जिस पर लिखा था नेशनलिज्म is हराम, मुस्लिम इज आइडेंटिटी. मुझे तो ये शॉकिंग लगा कि इंडिया में इस तरह के स्लोगन्स वाले पोस्टर्स बिकते भी हैं, बट प्रॉब्लम ये है कि Kerala में बहुत कुछ ऐसा घटता रहा है जिससे बाकी के देश के लोग अनजान रहे हैं। एक्टिंग की बात करें तो Adah Sharma की अदायगी कमाल की थी। मुझे लगता है ये उनका अब तक का Best Performance है, जहां वो मासूमियत दिखाती है, कसमसाहट दिखाती है, झुंझलाहट दिखाती है, बेबसी दिखाती है। यानी फिल्म में वो अनेकों रंग इफेक्टिव ढंग से दिखाने में कामयाब रहती हैं। इंटेरोगेशन के दौरान उनके चेहरे पर जिस तरीके से हल्की उखड़ी सी स्किन दिखाई गई है वो डायरेक्टर की बेहतरीन सोच और अच्छे मेकअप के कारण है। बाकी एक्ट्रेस में सोनिया बलानी, सिद्धि इदनानी और योगिता बिहानी का काम भी बेहतरीन देखने को मिलता है। इनके अलावा फिल्म के दो मेल लीड्स को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। As I told you earlier कि फिल्म में दो ऐसे सीन्स हैं जिन पर तालियां बजती है। आप फिल्म देखकर कमेंट करके बताइएगा कि ये दो सीन्स कौन से थे जिन पर आपके थिएटर में तालियां बजी थी। हालांकि डिपेंड्स कि आप फिल्म कहां देख रहे हैं, क्योंकि जहां हम देख रहे थे वहां एक कपल फिल्म को बीच में ही छोड़कर चला गया। आई I mean mean, पता नहीं क्यों चला गया। फिल्म में अनेकों ऐसे डायलॉग्स हैं जो कंट्रोवर्शियल हो सकते हैं, कुछ ऐसे सीन्स हैं जिन पर कुछ लोग विवाद कर सकते हैं। ऐसे में इस कहानी को इस तरीके से दिखाने के लिए जज्बा चाहिए, जुनून चाहिए और समय चाहिए जो फिल्म मेकर ने लिया भी है। कई मायनों में ये फिल्म द कश्मीर फाइल्स से भी अच्छी है। टेक्निकली भले द कश्मीर फाइल्स बीस रही हो, बट अपनी बात कहने के मामले में द Kerala Story उससे दो कदम आगे है। ऑफ कोर्स फिल्म में वायलेंस है, फिल्म कुछ मौकों पर डिस्टर्ब करती है, बट फिर ये जरूरी था भी। फिल्म का म्यूजिक अच्छा है, एक रोमांटिक सॉन्ग है और उसके बीच में भी सिचुएशन के साथ थ्रिलिंग म्यूजिक का मिक्सअप बेहतरीन लगता है। बीजीएम ठीक है, ड्रामेटिक सीन्स में लो म्यूजिक सीन को सपोर्ट करता है। सिनेमेटोग्राफी प्लस आर्ट डायरेक्शन अच्छा है, जहां सीरिया तालिबान को इफेक्टिव ढंग से दिखाया गया है। वहां का रहन सहन, घर बार, एनवायरनमेंट को सक्सेसफुली फिल्म में क्रिएट किया गया है। फिल्म के लास्ट में रियल लड़कियों और उनके माँ-बाप के फुटेज दिखाए गए हैं।
जो कि इस कहानी की सच्चाई को प्रमाणित करते हैं। और शॉकिंग तो ये था कि फिल्म के दो विलन लड़के, उनके बारे में बताया गया कि वो आज भी दुकान चलाते हैं, यानी उन पर कोई कार्यवाही नहीं हो पाई है। तो कुल मिला के फिल्म पावरफुल है। टेक्निकल पॉइंट पर थोड़ा और बेहतरी के लिए स्पेस रह जाता है, बट अपनी बात को बिना घुमाए फिराए दिखाने के लिए फिल्म मेकर की तारीफ की जानी चाहिए। It's like सीधी बात, नो बकवास। मेरी तरफ से फिल्म को three and half stars. Have a nice day.